Hello students, welcome to Step Up Academy. मेरा नाम है Surbhi Tiwari और आज के इस वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं electricity चैप्टर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है electric charge and current. हमने इसके ऑलरेडी बहुत सारे पार्ट्स कवर कर लिए हैं, part 1 and part 2 and this is your part 3। तो तीसरा लेक्चर है इस चैप्टर का, इसके पहले के पार्ट्स को देखना भी ना भूलिएगा। तो electric charge and current, हमने इसको ना पहले ही electric charge के बारे में पढ़ लिया है। Electric charge क्या होता है? एक्सेस और deficiency of electron is known as electric charge. एक छोटा सा मैं आपको इसको फिर से रिवाइज करवा रही हूँ। क्यों रिवाइज करवा रही हूँ? क्योंकि electric current जो है वो electric charge पर ही बेस्ड है बच्चों। तो सबसे पहले पॉइंट तो आपको याद रखना है कि electric charge क्या होता है। तो a charge is a physical entity which is defined by the excess और deficiency of electron on a body. किसी बॉडी पर कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं और कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, उसके हिसाब से हम कहते हैं कि वो एक charge है। अब वो कौन से तरीके का charge हो सकता है? तो दो तरीके के charge होते हैं बच्चों, एक होता है पॉजिटिव charge और एक होता है नेगेटिव charge. अब हम किसे पॉजिटिव और किसे नेगेटिव कहते हैं? जब किसी पॉइंट पर किसी पार्टिकल के, या फिर कहीं पर किसी एटम में ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो हम कहते हैं कि वो नेगेटिवली चार्ज्ड है। कैसा है? नेगेटिवली charge. और अगर किसी पॉइंट पर किसी एटम पर जो है आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कम होते हैं, वो लूज कर देता है अपने इलेक्ट्रॉन, तो हम ये कहते हैं कि वो पॉजिटिवली charge है। अब एटम के अंदर तो प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन दोनों ही होते हैं, लेकिन हम इलेक्ट्रॉन की संख्या से ही जानते हैं कि वो पॉजिटिवली charge है या फिर नेगेटिवली charge है। इसको डिटेल में समझना है बच्चों तो पिछला वीडियो जरूर देख लेना, जिसमें मैंने आपको पार्ट 1 देख लेना, जिसमें मैंने आपको electric charge को डिटेल में समझाया है। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना काफी है कि अगर charge के बारे में पूछा जाए तो हम इतना डेफिनेशन जो है वो लिख दें। अब a glass rod rubbed with a silk cloth acquire positive charge. या फिर इससे और सिंपल एग्जांपल मैं आपको बताऊं, जब आप कॉम करते हो तो आपका जो कॉम रहता है, कंघी जो रहती है आपकी, जब आप उसको बालों में इस तरह से रब करते हो तो आपके बाल से कुछ charge निकल करके आपके कंघी में आ जाते हैं। और वो charge कौन से हो जाते हैं? वो charge जो है वो आपके इलेक्ट्रॉन्स ही होते हैं। तो एक जगह इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो जाते हैं और एक जगह इलेक्ट्रॉन कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से दो पॉइंट क्रिएट हो जाते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। और पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जो कि हमने फिर से लास्ट वीडियो में पढ़ा था। अब electric charge के बारे में और बताएं तो electric charge की ऐसा यूनिट होती है कूलम, और which is equal, which is equivalent to charge containing nearly six into ten to the power eighteen. ठीक है, तो कूलम जो होता है, 1 कूलम की अगर बात करें तो एक कूलम का charge मतलब उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, उसके अंदर six into ten to the power eighteen electrons हैं। The total charge acquired by the body is the integral multiple of magnitude of charge on a single electron. This principle is called the quantization of charge. मतलब क्या है, सीधे सीधे शब्दों में अगर हम लिखें Q equals to N E, तो यहाँ से मुझे नंबर ऑफ charge मिल सकते हैं। कैसे मिल सकते हैं? जहाँ पर N होगा आपका नंबर ऑफ, uh, इलेक्ट्रॉन्स जो कि एक होल नंबर है, E होता है charge ऑन वन इलेक्ट्रॉन, जिसकी मदद से आप charge की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, और इसे कहते हैं हम क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन।
ठीक है। Magnitude of charge on one electron, एक charge पे कितना इलेक्ट-, अ, चा-, एक इलेक्ट्रॉन पर कितना charge होता है, तो ये याद रखना है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है, ठीक है। Charge ऑन एन इलेक्ट्रॉन, तो एन इलेक्ट्रॉन में कितना हो जाएगा, तो N into one point six into ten to the power minus nineteen. Magnitude of charge on one proton, तो प्रोटॉन की वैल्यू को आप पॉजिटिव लेते हो तो हमने 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb लिख दिया, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं Electric Current पर। Charge को मैंने इतनी जल्दी जल्दी फटाफट से इसलिए निकाल दिया क्योंकि पहले हम इसको बहुत डिटेल में समझ लिए हैं, एक बार रिवीजन करना जरूरी था। अब charge क्या था बच्चों? Charge जो है वो है आपका इलेक्ट्रॉन्स का कंसंट्रेशन, जहां ज्यादा है वो नेगेटिव charge और जहां कम है इलेक्ट्रॉन्स वो पॉजिटिव charge. अब ये इलेक्ट्रॉन इधर से उधर क्यों जाते हैं? क्योंकि भाई जैसे ही आप उनको एनर्जाइज करते हो तो उनमें एनर्जी आ जाती है और जो फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं वो एटम से एटम जंप करते हैं। अब इनको हम एनर्जी कैसे देते हैं? तो हम एनर्जी देते हैं वोल्टेज की मदद से, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करके, या मैं बोलूँ पोटेंशियल देके, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल देके। अब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है? एक तरीके का फोर्स प्रोड्यूस करेगा, ईएमएफ प्रोड्यूस करेगा, जिससे क्या होगा बच्चों, जिससे कि फोर्स लगेगा इन charge पे, ठीक है। पहले क्या हो रहा है, अगर आपने मान लीजिए फ्रिक्शन किया या पोलराइजेशन किया तो क्या होता है, ये charge कोई रैंडम मोशन करते हैं, लेकिन जब आप उसे कंडक्शन करवाते हो, कंडक्शन मतलब एक राइट एक दिशा में जाना, एक डायरेक्शन में जाना, तो उसके लिए हम उसमें बैटरी लगा देते हैं। तो जैसे आपने उस पर बैटरी अप्लाई की तो सारे charge कैरियर्स क्या होते हैं, एक ही दिशा में जाना शुरू कर देते हैं, जिसको आप कहते हो कंडक्शन। क्यों जाना शुरू कर देते हो, कर देते हैं क्योंकि हमने उसमें फोर्स कर लगा दिया है। तो चार्जेस का किसी एक डायरेक्शन में फ्लो करना, ठीक है, जिसको अगर मैं बोलूं अगर टाइम के रिस्पेक्ट में, the rate of flow of charges in a conductor on a per unit area, तो उसे हम कहते हैं करंट। तो जो करंट, करंट का मतलब क्या होता है बच्चों, एक सीधे का सरल शब्दों में अगर मैं बताऊं तो किसी भी चीज का फ्लो करना। करंट का मतलब क्या होता है, फ्लो करना। अब फ्लो करना मतलब कि जैसे एयर करंट, एयर करंट क्या होता है, हवा का फ्लो करना, ठीक है। वाटर करंट, वाटर करंट क्या होता है, पानी का बहना। उसी तरीके से जब मैं बोलूं Electric Current तो इसका मतलब क्या, charge का बहना। पहले charge कैसे थे बच्चों, एक जगह पर थे, ठीक है। ये जो charge थे वो यहाँ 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 थे। अब मैंने यहाँ पे उनको फोर्स लगा दिया। मैंने कैसे फोर्स लगाया, मैंने एक जगह पॉजिटिव पॉइंट क्रिएट कर दिया और एक जगह नेगेटिव पॉइंट क्रिएट कर दिया, जिसकी वजह से ये जो आपके इलेक्ट्रॉन्स थे, ठीक है, वो क्या होने लगे बच्चों, वो पॉजिटिव की तरफ दौड़ दौड़ के एक लाइन में आने लगे।
ठीक है, तो जब ये इलेक्ट्रॉन्स बहना शुरू हो गए, ये इलेक्ट्रॉन को हम charge बोलेंगे, तो जब ये charge बहना शुरू हो गए तो इनके बहने से क्या प्रोड्यूस हुआ? Current प्रोड्यूस हुआ। तो इस current का डेफिनेशन क्या होगा? तो the rate of flow of electron और the rate of flow of charge with respect to time it, uh, in any cross section area of a conductor. अब कंडक्टर ही क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि कंडक्टर में ही charge फ्लो हो पाएँगे, क्योंकि कंडक्टर में ही हमें फ्री इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। जो फ्री होगा वही तो दौड़ लगाएगा, जो काम में बिजी है, जो बंधा हुआ है वो थोड़ी ना निकल पाएगा। तो इंसुलेटर में तो सारे इलेक्ट्रॉन पैक होते हैं, लेकिन कंडक्टर में फ्री होते हैं। थोड़ा सा आप उसको एनर्जी दो, मतलब क्या, वोल्टेज लगाओ तो क्या होगा, फोर्स लगेगा, सारे इलेक्ट्रॉन्स, सारे charge कैरियर्स बहना शुरू हो जाएँगे। तो it is defined as the rate of flow of electric charge through any cross section of a conductor. ठीक है, तो rate of flow of electron through any cross section of a conductor. तो किसी कंडक्टर के क्रॉस सेक्शन में बहने वाले चार्जेस को हम कहते हैं current. ठीक है, अब रेट है, that means कि किसी चीज पर डिपेंड कर रहा है, तो किस पर डिपेंड कर रहा है? यूनिट टाइम पर डिपेंड कर रहा है। तो current क्या हो जाएगा बच्चों? Current होता है Q बाय T। क्यों लिखा हमने Q T, Q by T क्यों लिखा? क्यों लिखा है? क्योंकि रेट टाइम पर डिपेंड करता है charge का फ्लो होना। ठीक है, the rate of flow of charge with respect to time, और जिसके रिस्पेक्ट में भी कोई चीज बहती है उसको नीचे लेते हैं। तो भाई टाइम के रिस्पेक्ट में चार्जेस का बहना कि कितने टाइम में कितने charge फ्लो कर रहे हैं, उससे प्रोड्यूस होता है current, electric current. इसकी जो डायरेक्शन है वो हम कैसी लेते हैं? Opposite to flow of charge. अगर इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहे हैं तो बहने वाला current का डायरेक्शन अपोजिट होता है। ऐसा क्यों होता है? ये हमने माना हुआ है, किसी चीज को स्टडी करने के लिए कन्वेंशनल डायरेक्शंस को माना जाता है Physics में। तो हमने यहाँ माना है कि current की जो डायरेक्शन है वो हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव होती है। मैं एकदम हिंदी में इसलिए लिख रही हूँ ताकि आपको याद रहे। पॉजिटिव साइन से नेगेटिव साइन तक लेते हैं, और जो कि कन्वेंशनल डायरेक्शन है, हमने ऐसा डिसाइड किया है, माना है, क्योंकि हम उसे देख तो सकते नहीं हैं, लेकिन स्टडी करने के लिए हमने, हमें पता है कि एक डायरेक्शन में जाता है, तो उस डायरेक्शन को हमने पॉजिटिव से नेगेटिव डायरेक्शन मान लिया। तो if Q is the amount of the charge flow through the conductor in time t, then electric current will be Q by T. Q को हम क्या लिख सकते हैं? तो अभी हमने पिछले थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि charge क्या होता है, तो charge इक्वल्स टू होता है Q इक्वल्स टू होता है N into E, है ना? N is the whole number and E is charge on one electron. तो हमने वही वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी, तो क्या हो जाएगा ये N E upon T। तो electric current का एक फॉर्मूला यहाँ से हमें मिल जाएगा, where N is the number of electron flowing through the conductor.
एन जो है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ठीक है बच्चों, तो the rate of flow of charge with respect to time is current, ये बात आपको याद रखनी है। अब बात करें हम इसकी एसआई यूनिट की, तो ये है sir Ampere, Andre Marie Ampere, जो कि 1775 में जन्मे थे और 1836 में इनका देहांत हुआ। इन्होंने हमें इस, आ, इसकी यूनिट प्रोवाइड करी थी। तो ऐसा unit of electric current is ampere, जो कि इनके ऑनर में दी गई क्योंकि उन्होंने इस क्वांटिटी को पता लगाया था। तो करंट की जो यूनिट होती है वो होती है एम्पियर, और ये एक स्केलर क्वांटिटी है। क्या है बच्चों, ये स्केलर क्वांटिटी है जिसमें दिशा का कोई महत्व ज़्यादा नहीं है, बस करंट बह रहा है, charge फ्लो कर रहा है, ये हमें पता होता है। तो इस charge का बहना एक स्केलर क्वांटिटी आपको देता है। क्योंकि मैंने अभी यहाँ डायरेक्शन को बताया क्या, इसको मैंने बताया कन्वेंशनल डायरेक्शन, ठीक है, जिसमें फोर्स लगाओगे तो वो एक किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाएगी। ठीक है, अब ये तो हो गया Electric Current. अब देखिए कि एक छोटा सा ऐसा पूछा जाता है कि डिफाइन वन एम्पियर, तो वन एम्पियर को कैसे डिफाइन करोगे आप? तो वन एम्पियर निकालना है अगर मुझे, तो मुझे पता है कि ये होता है क्यू बाई टी। तो वन एम्पियर कब आएगा? जब मैं एक कूलम के charge को एक सेकेंड में फ्लो करवाऊँगी तो उससे क्या प्रोड्यूस होगा? उससे प्रोड्यूस होगा one ampere charge. When one coulomb of charge flows through any cross section of conductor in one second, जब एक कूलम का charge जो है वो किसी भी क्रॉस सेक्शन में एक सेकेंड में बहता है, then electric current flowing through it is said to be one ampere. तो किसी भी क्रॉस सेक्शन एरिया में अगर एक कूलम का charge जा रहा है, ठीक है, charge क्या है, one coulomb of charge flow कर रहा है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा बच्चों? इसका मतलब ये कि उसमें एक एम्पियर करंट बहेगा। और अभी हमने पिछले ही कुछ स्लाइड्स में आपको मैं फिर से दिखाना चाहती हूँ कि अभी जब हमने, अ, सॉरी charge के बारे में पढ़ा तो हमने यहाँ पे एक चीज बताई थी which is equivalent to charge contained in nearly six into eighteen electron। एक कूलम का charge में इतने इलेक्ट्रॉन होते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से हमें दोनों चीजें पता चली। तो Electric Current का वन एम्पियर को कैसे डिफाइन करेंगे, तो one kilo, uh, one coulomb in one second is one ampere, इसकी यूनिट होती है वन एम्पियर। अब कभी-कभी क्वेश्चन में मिली एम्पियर, माइक्रो एम्पियर दिया होता है, तो we need to convert it into S I unit. तो मिली को करेंगे तो ten to the power minus three कर देना है, माइक्रो एम्पियर है तो ten to the power minus six आपको उसमें लिखना होगा और वो माइक्रो एम्पियर एम्पियर में कन्वर्ट होगा। अब डायरेक्शन ऑफ Electric Current, तो जैसे मैंने आपको बताया कि कन्वेंशनल डायरेक्शन क्या होती है करंट की, पॉजिटिव से नेगेटिव, मतलब पॉजिटिव से निकल देगा करंट और नेगेटिव में जाएगा। जैसे जैसे आपके इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो होंगे, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है तो वो पॉजिटिव की खोज में जाते हैं बच्चों, तो ये पॉजिटिव की खोज में पॉजिटिव साइड पर जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स, और जिनके कारण अपोजिट डायरेक्शन में कौन प्रोड्यूस होता है, Current which is flows from positive terminal to the negative terminal. So the direction of the electric current is taken as opposite to the direction of the flow of electron, that means the negative charge. अब देखो हमें नहीं मालूम इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ फ्लो कर रहे हैं, हमें बस इतना पता है कि इसके फ्लो से अपोजिट डायरेक्शन का हमें करंट लेना है, तो इसको हमने मान लिया कि इनका जो डायरेक्शन होगा वो पॉजिटिव से नेगेटिव होगा। In electric circuit, the current flowing from, flows from positive terminal of the cell to the negative terminal. जब भी किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट को आप पढ़ोगे तो आपको एक बात याद रखनी है कि इस सर्किट को जब हम बनाना सीखेंगे तो हम एक बात को सीखेंगे बच्चों कि करंट जो है वो हमेशा पॉजिटिव से निकलेगा और नेगेटिव पे पहुंचेगा। ये बात हमें याद रखनी है कि करंट जब भी फ्लो करता है, हमारी बैटरी में दो टर्मिनल होते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। सेल तो आप सभी ने यूज़ किया होगा, उसमें भी आपने देखा होगा। तो जब इस सेल को कनेक्ट करोगे तो इससे करंट फ्लो करेगा, फ्लो करेगा तो डायरेक्शन क्या होगी, पॉजिटिव से negative. Flow of charge inside a wire. Now this is a very important question. Why it is, it is important? क्योंकि हमने देख लिया कि हाँ कि करंट फ्लो कर रहा है, कहाँ से फ्लो कर रहा है। तो पहली बात तो जो करंट फ्लो करता है वो कंडक्टर के थ्रू करता है, ठीक है। अब कंडक्टर में ऐसी क्या चीज़ होती है कि इसमें करंट फ्लो करने लग जाता है? तो हमने पता, हमें पता है कि हर एक मैटर जो है वो छोटे-छोटे मॉलिक्यूल से मिलकर के बना है और हर एक मॉलिक्यूल के अंदर बहुत सारे नंबर ऑफ एटम्स हैं। हर एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं, प्रोटॉन्स हैं। अब अलग-अलग मटेरियल के इलेक्ट्रॉन, अ, जो होते हैं वो उससे अलग-अलग तरीके से जुड़े होते हैं। जैसे इंसुलेटर की बात करोगे तो उनके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उनके न्यूक्लियस से बहुत टाइटली बाउंड होते हैं, लेकिन जब कंडक्टर की बात करो तो कंडक्टर के आउटर मोस्ट शेल में फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। इन इलेक्ट्रॉन को थोड़ा सा एनर्जी देते हैं तो ये जंप करना शुरू कर देते हैं। किस तरह से? तो बच्चों यहाँ पर एक, अ, डायग्राम मैं आपको इंडिकेट करना चाहती हूँ। हमने यहाँ पर एक बैटरी लगाई, तो बैटरी लगाने से क्या हुआ, ये आप देख रहे हो कि ये जो इलेक्ट्रॉन है वो जंप कर करके क्या कर रहे हैं, एक जगह से दूसरे जगह जा रहे हैं और बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। Inside a solid the atoms are packed together very closely to each other, ठीक है। ये हमें बहुत अच्छे से पता है कि किसी भी कंडक्टर के अंदर अगर आप एटम्स की बात करोगे तो ये एटम बहुत पास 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 एक दूसरे से क्लोजली टाइट होते हैं। अब इनके बाहर हर एक एटम में एक फ्री फ्री इलेक्ट्रॉन होता है। ये इलेक्ट्रॉन बहुत ही एनर्जी से भरे हुए रहते हैं और ये बहुत लूजली बाउंड होते हैं और क्या होता है, थोड़ी एनर्जी देते हैं तो ये क्या करते हैं, जंप करना, इधर से उधर जाना, एटम टू एटम शुरू हो जाते हैं। तो but electrons are able to travel through the solid crystal as if they were in vacuum. अगर हम इन्हें वैक्यूम में रखते हैं तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन आसानी से ट्रैवल करना शुरू कर देंगे। अब यहाँ तक तो हमने ये बात समझ ली कि सॉलिड के अंदर एटम्स हैं, एटम्स के बाहर जो है हमारे इलेक्ट्रॉन हैं जो कि मूव करते हैं। आखिर ये मूव क्यों करने लग जाते हैं? अब देखिए, ये रहा आपका सॉलिड, ठीक है। अब ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ पर बैठे हुए हैं, मैं इलेक्ट्रॉन इस तरह से बना देती हूँ, ठीक है। ये क्या करते हैं बच्चों, इस तरह से रैंडम मोशन करते हैं, ठीक है, कुछ इलेक्ट्रॉन यहाँ वहाँ इस तरह से जाते हैं, लेकिन जैसे ही यहाँ पर आप पोटेंशियल अप्लाई करते हो, इन सभी को वेलोसिटी मिलती है। और वेलोसिटी क्या है बच्चों? एक वेक्टर क्वांटिटी है। मतलब कि जब किसी चीज़ को एक ड्रिफ्ट वेलोसिटी आप देते हो तो वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर जाता है। तो हर एक इलेक्ट्रॉन क्या किस तरह से चलता है बच्चों? मान लीजिए कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है ये बहना शुरू होंगे, ठीक है। अब क्यों बहना शुरू हो रहा है? क्योंकि हमने पॉजिटिव से नेगेटिव यहाँ पर टर्मिनल पर एक बैटरी लगा दी है, ये मैंने बैटरी लगा दी, ठीक है, और प्यारे तरीके से बना देते हैं, यह पॉजिटिव और ये नेगेटिव टर्मिनल। अब क्या होता है, जैसे हम पॉजिटिव से नेगेटिव टर्मिनल पर यहाँ बैटरी लगाते हैं तो एक तो होता है इलेक्ट्रो, आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण मोशन, और दूसरा आप बैटरी के सेंस में अपन समझते हैं। ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है, इसका मतलब कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स कम है और यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा है, ठीक है। अब आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो एक रिपल्शन फोर्स प्रोवाइड करते हैं, आगे की ओर धक्का देंगे। तो जैसे हमने बैटरी पर यहाँ पर नेगेटिव दे दिया तो यहाँ से एक तरीके का फोर्स जो है ये इलेक्ट्रॉन पर लगेगा। अब इस यहाँ पर क्या होगा, जैसे ही ये फोर्स यहाँ पर आया तो इस इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी थी वो इसको मिली, इस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी इसको मिली। इस तरह से ये एक वेलोसिटी का एक्सचेंज करते हुए, ठीक है, सब पे हम क्या कर रहे हैं, सबकी स्पीड बढ़ाते जा रहे हैं और ये सारे के सारे फिर एक डायरेक्शन में मूव करेंगे। और ये एक डायरेक्शन कौन सी है, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। और क्यों नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ आ रहे हैं भाई, यहाँ पर ज्यादा नंबर ऑफ पॉजिटिव charge है और यहाँ पर ज्यादा नंबर ऑफ नेगेटिव charge है, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये पॉजिटिव की तरफ एक अट्रैक्शन फील महसूस करेंगे और इसलिए ये इस तरफ आएंगे। यहाँ पे क्या है बच्चों, यहाँ पर आपका ऑलरेडी नेगेटिव है, नेगेटिव क्या करेगा, रिपल्सिव फोर्स लगाएगा इन इलेक्ट्रॉन्स पर, उन्हें आगे की तरफ रिपल करता जाएगा। ये रिपल्सिव फोर्स लगता जाएगा लगता जाएगा और फिर एक ड्रिफ्ट स्पीड के साथ में ये जो इलेक्ट्रॉन है ये कहाँ जाते हैं बच्चों, इस पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव करते हैं, जिससे हम कन्वेंशनली ये मानेंगे कि डायरेक्शन ऑफ करंट जो है फिर पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होगा अगर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होता है, ठीक है। अब ये ऐसा क्यों होता है, ये दोनों कंडीशन, ये अजीब सा कन्वेंशन क्यों माना गया है, क्योंकि हमने स्टडी करने के लिए किया। हुआ ये था कि भाई बेंजामिन फ्रैंकलिन ने ये बताया कि पॉजिटिव charge के फ्लो करने से आ, ये करंट फ्लो करता है। फिर उसके बाद थॉमसन जी आए, उन्होंने बोला कि मैंने आपकी थ्योरी का ही यूज़ किया, लेकिन मुझे पता चला कि नेगेटिव चार्जेस की वजह से होता है। हालांकि कुछ भी ले लो फर्क कोई नहीं पड़ रहा था, इसलिए हमने कन्वेंशनल डायरेक्शन मान ली पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ।
ठीक है, तो when a steady current flows in a conductor then the electron in it moves with a certain average drift speed. Drift speed का मतलब होता है the constant speed of electron inside the conductor with which they move under the effect of external electric supply. मतलब कि एक कांस्टेंट स्पीड के साथ ये इलेक्ट्रॉन जो है ये पूरे सर्किट में मूव करते हैं, एक के बाद एक के बाद एक ये स्पीड, ये एनर्जी उनको मिलती जाती है और कांस्टेंट स्पीड से, जिस स्पीड से आप ये देख रहे हो एक स्पीड के साथ ये इलेक्ट्रॉन फ्लो करेंगे, जिससे कि एक, अ, आपका स्टडी करंट आपको मिलता है। ठीक है, अब कितना टाइम लगता है? The average drift speed is ten to the power minus four metre per second. The flow of charges produces the current in a wire. और इन्हीं इलेक्ट्रॉन के फ्लो के कारण, जिनका स्पीड कितना है ten to the power minus four metre per second, इस स्पीड के साथ जब इलेक्ट्रॉन जाते हैं तो इससे करंट प्रोड्यूस होता है। ठीक है, अब बात करें एम्पियर की, तो वन एम्पियर मतलब वन कूलम अपॉन वन सेकेंड, यह भी हम देख ही चुके हैं। अब भाई अगर मुझे करंट के बारे में समझ में आ गया है कि कंडक्टर में फ्री इलेक्ट्रॉन है, उन फ्री इलेक्ट्रॉन को फोर्स दे दो तो वो एक डायरेक्शन में फ्लो करना चालू कर देते हैं, and the rate of flow of charge with respect to time is current, जिसको नापने के लिए मैं एम्पियर का यूज करती हूँ। लेकिन अगर मुझे इसका कोई मेजरमेंट डिवाइस मिल जाए, मेजरिंग डिवाइस मिल जाए तो बहुत अच्छा है। तो ये जो मेजरिंग डिवाइस है वो होता है एमीटर। एम मीटर से समझ लीजिए कि जो एम्पियर को मापे वो मीटर, एम्पियर को मापे मतलब कि जो करंट की वैल्यू को नापे। तो एम्पियर के मेजरमेंट के लिए या एम, करंट के मेजरमेंट के लिए हम एमीटर का यूज करते हैं। तो ammeter is a measuring device which is use to measure the amount of current. किसी सर्किट में कितना करंट फ्लो कर रहा है। तो भाई ये जो, अ, एमीटर्स हैं ये दो तरीके के आते हैं आजकल, डिजिटल और एनालॉग। ये एनालॉग एमीटर है और, अ, जिसमें हम यहाँ पर गैल्वेनोमीटर या फिर एक मैग्नेटिक नीडल का यूज करते हैं, जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड के अकॉर्डिंग मैग्नेट मूव करके हमें बताती है कि कितना आपका वोल्ट, अ, करंट की वैल्यू आई है। इसके अलावा डिजिटल भी होते हैं जिसमें हमें डायरेक्ट डिजिट के फॉर्म में पता चल जाता है कि कितना एम्पियर करंट हमारे सर्किट में फ्लो कर रहा है। तो it is an instrument to measure the electric current in a circuit, it is always connected in series. अब मेन बात यह है कि यह हमेशा सीरीज में कनेक्टेड होता है। ये कभी भी आप किसी भी सर्किट में लगाओगे तो दो तरीके के कनेक्शन होते हैं बच्चों। मान लीजिए कि ये एक बल्ब लगा हुआ है, मुझे चेक करना है कि इस बल्ब में कितना करंट जा रहा है, तो इसके लिए यहाँ पर जो मैं अमीटर लगाऊँगी वो मैं उसके साथ में कैसा लगाऊँगी बच्चों, सीरीज में लगाऊँगी, ठीक है, ना कि मैं इसको इस तरह से इसके साथ लगाऊँगी। इस तरह के कनेक्शन को हम कहते हैं पैरेलल कनेक्शन, ठीक है, और ये कनेक्शन कहलाता है सीरीज कनेक्शन। तो हमेशा एमीटर को सीरीज में लगाया जाता है। क्यों लगाया जाता है? क्योंकि भैया ये जो आपका एमीटर है वो आपके करंट की वैल्यू को देता है और करंट जो है वो सीरीज में समान रहता है, बढ़ता नहीं है। यहाँ पे अगर पैरेलल की बात करें तो पैरेलल में वोल्टेज को नापने के लिए वोल्ट मीटर को लगाया जाता है और वोल्ट मीटर जैसा नाम से समझ में आ रहा है एक ऐसा डिवाइस जो कि वोल्टेज के मेजरमेंट के लिए यूज होता है। तो बच्चों यहाँ से दोनों चीज़ें आपके आई होप क्लियर हो गई होगी कि एमीटर को हमेशा सीरीज में लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? क्योंकि सीरीज में करंट की वैल्यू हमेशा सेम रहती है। पैरेलल मतलब कि अगर बहुत सारे रास्ते बना दोगे तो करंट तो एक बहते पानी की तरह है, वो बह जाएगा और उसकी वैल्यू कम हो जाएगी। तो हमें तो भैया एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए है, इसलिए लोड के साथ हमेशा इसको कैसे लगाया जाता है बेटा? सीरीज में। अब लोड क्या होता है? जो इसका यूज कर रहा है, जैसे बल्ब इस करंट का यूज कर रहा है तो वो इसके लिए लोड है। तो लोड के साथ हमेशा हम इसको कैसे लगाएंगे बच्चों? इसे हमेशा सीरीज में लगाया जाता है। The electric current flow in a circuit from the positive terminal to the negative terminal of the cell through the bulb and the ammeter. ठीक है, चलो अब यहाँ पे वो सर्किट के बारे में आपको बता रही थी। अब इसके बाद इसमें न्यूमेरिकल प्रॉब्लम कैसे आती है फटाफट से देख लेते हैं। अब यहाँ पे आपको वैल्यू दी हुई है करंट की। A current of 150 milliampere flows through the circuit for 2 minutes. Find the amount of charge that flows through the circuit. अब आपको क्या पता है, आपको दिया हुआ है जो जो वो लिख लीजिए। सबसे पहले करंट दिया हुआ है 150 मिली एम्पियर, मिली को एम्पियर में कन्वर्ट कर लीजिए, 150 into ten to the power minus three ampere. अब टाइम दिया हुआ है आपको 2 मिनट्स, मिनट को आप सेकंड में कन्वर्ट कर लीजिए तो 2 इंटू सिक्सटी सेकेंड्स। सारी चीज़ों को हम ऐसा यूनिट में कवर कर लें। अब आ, मुझे पता है आई और टी, और मुझे क्या निकालना है, charge. Charge को हम क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। अब मुझे बहुत अच्छे से पता है क्यू क्या होता है, तो I इक्वल्स टू होता है क्यू बाय टी, ठीक है, या फिर हम I इक्वल्स टू लिख सकते हैं या क्यू इक्वल्स टू लिख सकते हैं I into T equals to Q. तो आई की वैल्यू क्या दी हुई थी बच्चे अपने को, 150 into ten to the power minus three, और ये हो जाएगा आपका 120 इक्वल्स टू क्यू। ठीक है, हम इसकी वैल्यू इसको लिख सकते हैं, उसको और सॉल्व कर लें तो ये हो जाएगा 15 इंटू 12, ठीक है, अपॉन 10 कर दिया मैंने इसको, सॉरी मल्टीप्लाइड बाय 10 कर दिया तो वही बात हो जाएगी। एक सेकेंड ना, मैं क्या लिखना चाह रही हूँ, आप सोच रहे होंगे मैम पता नहीं क्या कर रही हैं, तो 15 इंटू मैं इसको 10 लिख रही हूँ और यहाँ से इसको 12 इंटू 10 लिख रही हूँ, डिवाइडेड बाई हो जाएगा 10 to the power minus, sorry 10 to the power 3। ठीक है, अब ये देखो ये बन गया आपका 15 into 12 into ten to the power 2 और ये हो जाएगा 10 टू दी पावर 3, तो ये बचा 10, ये हो जाएगा 5253। अब देखो कितना इजी कैलकुलेशन हो गया, तीन से 36। तो 36 कूलम का charge जो है यहाँ पर बह रहा है। इस तरह से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, है ना इजी। चलिए, तो इस तरह से हमने क्वेश्चन लिखा और ये आपके one by one by one by one आप सारी चीज़ें देख सकते हो, ठीक है। कुछ मिस्टेक की है शायद मैंने कैलकुलेशन में, 18 सी आ रहा है, मेरा कुछ गड़बड़ हो गया, कोई बात नहीं। चलो, a total of 6 into ten to the power 46 electron flow through a current carrying conductor when connected through an external power supply for 20 second. अब देखो यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि 6 into ten to the power forty six electron जो है, ठीक है, वो कहाँ बह रहे हैं बच्चों? वो बह रहे हैं, कहाँ बहेंगे? कंडक्टर में ही बहेंगे, ठीक है। कितनी देर के लिए बह रहे हैं? तो ये आपको नंबर दिया हुआ है किसका? इलेक्ट्रॉन्स का, जो बह रहे हैं 20 सेकेंड्स के लिए। Find the value of current in the conductor. अब आपको करंट की वैल्यू निकालनी है। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है, इलेक्ट्रॉन्स की वैल्यू दी हुई है। अब हमें यहाँ पे एक चीज़ में फंसा दिया उन्होंने कि करंट निकालो। अब करंट का फॉर्मूला मुझे पता है Q बाई टी होता है, लेकिन मुझे Q निकालना पड़ेगा। तो Q इक्वल्स टू क्या होता है, N इंटू E होता है। अब यहाँ से N की वैल्यू बच्चों आपको दी हुई है जो कि है six into ten to the power forty six, और इलेक्ट्रॉन के ऊपर एक के ऊपर charge कितना होता है, तो one point six into ten to the power minus nineteen coulomb जो है ये एक इलेक्ट्रॉन पर आपका charge होता है। तो यहाँ से हमें Q की वैल्यू मिल जाएगी। जैसे Q की वैल्यू मिलेगी हम यहाँ पे पुट करेंगे और आंसर हमारे सामने आ जाएगा। तो देखिए उसी तरीके से हमने सारी चीज़ें सॉल्व की हुई है। हमें सबसे पहले तो n पता है कि इतने इलेक्ट्रॉन्स हैं, t पता है, तो सबसे पहले हम q निकालेंगे। तो q की वैल्यू कैसे निकलेगी बेटा, six into ten to the power forty six into one point six आपने किया। अब जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपकी I की जो वैल्यू है वो निकल जाएगी four point eight into ten to the power twenty six ampere. Clear है? आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए कुछ इस तरह से। क्लियर है बच्चों? बहुत इजी इजी क्वेश्चंस है। आगे चलेंगे। दिव्या एक नाम की बच्ची है, उसके टीचर ने एडवाइस किया उसे कि clean the ends of the connecting wire before connecting them in a circuit. She wants to know why should the ends be cleaned. अब देखो कोई भी कनेक्टिंग वायर है अगर, है ना, अगर सिंपल वायर की बात करें तो उसके ऊपर एक इंसुलेटिंग लेयर होती है, प्लास्टिक का कवर होता है। अगर आपको उसको किसी सर्किट में लगाना है जिससे करंट फ्लो करे तो आपको उस इंसुलेशन को हटाना पड़ेगा। दूसरी चीज़, हमें मॉइस्चर या ऐसी कोई भी चीज़ उस पर नहीं करनी है जिससे कि लीकेज हो जाए करंट का, क्योंकि पानी वगैरह से क्या होता है बच्चों, करंट लीकेज होता है, स्पार्क प्रोड्यूस हो जाता है। इसलिए उसके टीचर ने एडवाइस किया है कि जब भी आप किसी भी कनेक्टिंग वायर को, चाहे वो इस फॉर्म में हो, चाहे कनेक्टिंग के फॉर्म में हो, चाहे उसमें इस तरह से लीड निकली हुई वायर्स हों, ठीक है, दोनों तरीके के वायर्स को हमें क्लीन करके रखना चाहिए ताकि हम करंट के लॉस को, स्पार्क से बच सकें। तो इस वजह से प्रोटेक्शन के लिए हमें ये दोनों चीज़ें करनी चाहिए। और दूसरी चीज़, अगर इंसुलेटिंग वायर हो और अगर डायरेक्ट उसको छील के यूज़ कर रहे हो तो वो इसलिए यूज़ करते हो ताकि ऊपर के कवर को आप हटा पाओ, इंसुलेशन को हटा पाएँ।
तो बच्चों यहाँ से हमने समझा कि Electric Current क्या होता है। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, जिसको देखना मत भूलना। आई होप आज का वीडियो हेल्पफुल लगा है। पसंद आया है तो कमेंट करें, नहीं पसंद आया तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। जहां जो गलती हुई है वो माफ़ करके बता सकते हैं कि मैम ये सारे पॉइंट मुझे क्लियर नहीं हुआ, तो ये सारी चीज़ें आप कमेंट में बताएं। इस वीडियो को लाइक शेयर करें अगर आपको पसंद आया है और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बिकॉज न्यू चैनल है और आपके सपोर्ट की हमें बेहद ज़रूरत है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।